सो हेलो गाइस विलकम बैक टू आवर चैनल और आज हम फिरी भाइर के जितने भी करेटर है सभी करेटर के अबलेटी के बारे में डीटेल में बताने वाला हूं इसलिए वीडियो को लाज तक देखना और मुझे पूरा यकीन है कि या वीडियो आपको परसंद जरूर आएग यहां और इसके बाद यहां पर जितने भी आविलेटि देख रहे हैं तो उस्सूरू कर देता है तो आपने जान गया कि फिरि फार में यूज करोगे तिया एक 10 मिटर लंबा आग का एक दिवाल बनाता है जिस दिवाल को को बीव हुआ पार करेगा उन से यह और फ़को पार दाइमेच के पास पर एप्धा दमेच पर एंविशंब लेंच बाएगा पर buryंज के लग आम जी और जैसे इसने फायर वाल को आरपार किया वो इसे इसके बेस्टोर हेलमेट पर डामेज परा जिसे कि इसने रिप्यार किर से रिप्यार कर लिया और जैसे इसने दुबारा आरपार किया तो फिर से रिप्यार किर से रिप्यार कर लिया यानि कि फायर वाल को आरपार करने से पर इससाथ इसके बेस्ट और हमेंट पर भी डामेज परता है और इसके अलावा इगनीर काम कर सकता है कि इसके बी गुलुबाल को बहुत धींद लगाने का बाद जब मैं इ scenery security capability को यूज करता हूँ तो यह तीन longest अंसी से तोर दिया और इस के अलाबा जब आप uniform करते हो तो इस fire wall के पीछे जो कोई भी एन्मी राता है उस enemy की बडीपॉल्ट to MUunken काम नहीं करता है तो इस परकार से काम करता है wear expected capability और इसके प्रिवाइब हो जाओगे 100 hp के साथ नहीं तो आप ओटोमेटिक एलिमिनेट हो जाओगे आप जैसा कि आप आप सुलुक देखो यहां पाफ सुलुक दे सकते हैं कि मेरे सामने के एनमी है और यह एनमी जाफ हमें डाइमेज देता है तो हमें डाउन कर देता है लेकिन सोनिया क होने की बज़े से में डाउन मिलता हुँ बलकि का टाइम मिलता है जैसा कि यहांप आप सुलूक दे कर दिया तो हमें 100 hp के साथ नया जीवाइब मिला अब यहां पर देखो वही एनमी हमें फिरसे डाउन करता है तो नहीं मेरे तीन सेंद्ट का टाइम मिलता है लेकिन मैं त के सब्सक्राइब बनने के बाद को किसी भी परकार का कोई भी डैमेज नहीं पड़ता है और जब रेट गोला के संपर्क में कोई इनमी आता है तो उस एनमी को डामेच परता है और उसका है जितना घटता है उतना है तो यहां पर आप सब्सक्राइब करता है और जब मैं और यहां जो करने का बात कोई भी एक परसेंग नहीं दे सकता है और इसकी एविलिटी जो है जब देर सो इपी रहता है तभी इसकी एविलिटी वर्क करता है नहीं तो इसकी एविलिटी वर्क नहीं करता है और यह जो है ओरियन करेक्टर टोटल तीन सो इपी तक स्टोर कर सकता है यानि काप ओरियन करेक्टर के विलिटी को दो बार लगाता यूज कर सकते हो अगर आपके पास 300 एपी है तो इसके बाद है और यूण करेटर के अब देखो यहाँ पर मेरे साथ मेरा एक फ्रेंड है और यह जब दोड़ना स्टार्ट करता है तो हमसे थोड़ा पहले ही तो ना स्टार्ट कर दिया लेकिन मैं जब मैं यहां पर अपने प्रेंड मेरे फ्रेंड से 15 परसे जुघ कम आपके मेराHealth काम है तो यहां पर यहां पर हमयरा music note इसका काम क्या है कि अगर कोई फ्रेंड न इस music note को टाच करेगा तो आपके फ्रेंड को भी hp मिलेगा आप जैसे कि आप आपसे लोग देखो हमारे फ्रेंड का है थोड़ा काम है और मैं यहां पर जब मैं आलो करेंट के लेकिन आपने साथ मेरा एक फ्रेंड है और यह जब दोरना स्टार्ट करता है तो हमसे काफी दूर आगे निकल गया लेकिन मैंने तत्सुया के अबिलिटी को यूज करके मैं अपने फ्रेंड को काफी पीछे कर दिया केबल दो ही बार यूज करके अबिलिटी को और जब मैं तीसरी बार यूज करता हूँ तो मैं अपने फ्रेंड को बहुत ही ज़्यादा पीछे छोड़ दिया तो इस परकार से आप किसी भी एनमी पर रस करके बहुत ही हैसव OR कर सकते हो तो इस परकार से काम करते है तद्सु motto या के रिक्टर की अबिलिटी और इसके अबाद है homer काई काई हिटर इसकाई हिटर के अबिलिटी यूज करते हो तो यह एक ॢbern निकालता है तो उस एनमी को जैसे ही होमर का damage परा वो जैसे ही उसका moment speed इतना ज़्यादा कम हो गया कि वो सही से दोड़ ही नहीं परा था जिस बज़स मैंने उसको असानी से headshot मार दिया और वो finish हो गया जैम इसी परकार जब मैंने दुसरी बार होमर created capability को use किया तो इस परकार से कम करता है होमर creator capability और इसके बाद है डिमिट्री काइटर और यह एक्टिवर स्किल काइटर है और जब आप इस creator capability को use करके आप down हो जाओगे तो आप खुद से ही self revive हो जाओगे पने friend को भी revive कर सकता हो डिमिट्री काइटर का ability को use करके अब जैसा कि यहां पर आपस लोग देखो जब हमारे friend को ilmi down कर देता है तो मैं यहां पर अपने friend को revive देने की बज़ाए मैंने यहां पर डिमिट्री काइटर का ability को on कर दिया है कि हमारा friend self revive हो गया खुद से ही तो इस परकार से काम करता है तिमिट्री काइटर का ability और आप डिमिट्री का इपलेटी आपने health को भी बढ़ाने के लिए करोचे मैं कर लगा सकते हैं लेकिन मैं एक बोट के पास आकर नो का और सुठाकर को डेपा रहे लेकिना को कही कर सकते होद तो सामने इंब में निया तो मैंने को रहने कर दिमिट्री तो इस परकार काम करता है और इसके बाद है क्रेटर कई कर्टी या यूज लिमिंटेड हेल्थ मिलेगा क्योंकि यह क्रिटर आपको अलिमिंटेड यी-पी और एच्पी दोनों देता है अप जैसा कि आप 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 से लोग देखो यहां पर जाएंप यह क्रिक्रेटर के अभिलिटी को अपे आपका हेल्थ बढ़ना सुरू हो जाएगा और आपका को यूज करके आपने जवरत के अनुसार एपी और एच भी दोनों ले सकते हो अनलिमिटेड तो इस परगार से काम करता है कि यह क्रेटर के अबिलिटी और इसके बाद है उल्फरा क्रेटर इसके अबिलिटी है कि जब आप किसी एन्मी को हेड्सोड मारोगे तो उसको 30% असना डाइमेज परता है तो मैंने पहले एन्मी को डाइमेज दिया तो 262 का डाइमेज परा जो कि normal 262 का परता है जब आप किसी एन्मी को हेड्सोड मारते हो तो ये तो नॉर्मल है लेकिन जब मैं ट्रेयनिंग राउंड में जाकर के तीन एन्मी को किल करके वापस आया त पहले से 30% अधिक हेड़いました पर राए एन्मी को तो इस परकार से काम करता है उल्परा के एजवरोटिडिटी और सेम इसी परकार अगर कोई एन्मी आपको हेड़ोट्ड मारेगा तो आपको 30% काम हेड़ोट परेगा और इसके बाद से लुब्वेटा केडर इसाए है कि आप किसी दो एनमी को किल करोगे तो आप अपने हेल्थ को 2800 HP तक बढ़ा सकते हो अब जैसा कि यहाँ पाप सुलोग देखो यहाँ पर मेरे पास 200 का हेल्थ है क्योंकि मैंने अभी तक किसी भी एनमी को किल नहीं किया है जैसे ही मैं किसी एक एनमी को किल करोंगा वैसे ही हमारा हेल्थ 225 HP तक बढ़ जाएगा अब जैसा कि यहाँ पाप सुलोग देख सकते हो जैसे ही मैंने दूसरे एनमी को किल किया वैसे हमारा हेल्थ 250 HP का हो चुका है तो इस परकार से काम करता है लुकवेटा करेटर के विलिटी और इसके बाद एक कुलू करेटर और यहाँ एक्टिवर स्कील करेटर है और इस करेटर के विलिटी को यूज करके आप किसी भी एनमी का लोकेशन बहुत ही असानी से पता कर सकते हो अगर आपके आसपास कोई रहेगा तो उसका लोकेशन आपको बहुत ही असानी से पता चल जाएगा आप जैसा कि यहां पर आप सुलोग देखो यहां पर आप सुलोग दे सकते हो कुलू करेटर के अगड़िटी लगा हुआ है और जैसे मैं इस पर किलिक करता हूं वैसे यह स्कैनिंग करना शुरू कर हगा हैं कि लियर के ओन लोकेशन आपे शुलीय धान चानी सीथी जैसे यहां पर मैंने जोटा करना की न Verme को देखना कि माहरत कैसे बढ़त अगया चालिए और और जब मैं एनमी को डाँमेज देता हूँ, तब भी हमारा हेल्थ बढ़ता है। गौप B-ić करोगे हैं तो आपके गन में उटोमेटिks सैलेंसर लगजाएगा जब आप मारकमें रैफल गन का यूजज करोगे तो। जैसा कि यहाँ आप आपस लोग देखो यहाँ पर मेरे पास दो गण है एक AWM है दूसरा Paid Piker है और दोनों ही गण में सालेंसर लगा हुआ नहीं है आप यहाँ पर देख सेथे को दोनों गण में सालेंसर लगा हुआ नहीं है लेकिन जब दोनों गण को मैं फायर करता हूँ तो दोनों गण मैं साइलेंसर का वाज राए जबकि मैंने कोई भी साइलेंसर का यूज नहीं किया है लेकिन मैंने को डाउन किया था तो उसको मैंने बहुत ही असानी से डाउन कर दिया थो इस प्रकार आप किसी भी एनमी को उपर इलक्टर मैंने टीव इंवें फरकोगे तो एनमी का जितने भी करेक्चर एसकिल या फिर प्रेसिप्स अभी ट्रेस कि बलोक हो आप अपस्य लोग देखो जब मैं Enemies को पॉन कर करके फारिंग करता हूं तो तो मेरा सारा गन का बॉलेट एनमी के बोड़ी पर ही जाग अच्छी पाकर रहा है इस परकार से मैंने Enemies को बहुत हीसानी से किल कर दिया जब भी मैं किसी Enemies पर फारिंग कर था तो किसी भी एनमी पर बहुत ही असानी से डाइमेज दे सकते हो जैसा कि आप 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 से लोग यहां पर जब मैं उकों करेक्टर के अबिलेटी को यूज करता हूं तो यह जो एनमी आप देख रहे हो यह एनमी आपर फारिंग करने की कोशिज करता है लेकिन उसका डिपॉल टेम इसकी अबिलेटी को दोबारा यूज कर सकते हो तो इस परकार आप किसी भी एनमी को जैसे डाउन करोगे वो इसकी अपर बुलू कलर का मार्ग हो जाएगा जिससे कि वह एनमी जहां भी जाएगा उसका लोकेशन आपको दिखते रहेगा अपजैसा कि यहां पर आपस लोग लगाया हुआ है और मैं यहां पर यहां पर फ्लेश प्रीजर फैकता हूं वाँश्चर बाता चले के बोगिये को उस कर्ते हो तो आपके फ्रेंट को भी मोट का मारकर दिखता है यानि कि आंसा साथ क्सा तो भी ऐपन्के फाइदा होता है मौकूर क्रेक्टर कब northern इसके बाद यह आपको चानी सीड पогट वगे देगा तो पहले अपके बिडिए परेगा उसके बाद ही आपका हैज पर डाइमेज परेगा अब जैसा कि यहां पर देखो यहां पर जो देख रहे हो बुलुक ररका यही एक्स्टा सीटर पॉइंट जब हमें कोई डैमेज देता है तो पहले हमारे तो पहले हमारा हैल्फ थोरा गाटा और यह जो सील्फ पॉ जब भी कोई enemy आपको damage देगा तो आप थोरी देर survive कर लोगे तो आपका still point repair हो जाएगा तो इस परकार से काम करता है Antonio crater के ability और इसके बाद मीगूल crater इस crater के ability यूज करोगे तो ये आपको 200 EP देगा जब आप किसी enemy को down करोगे और जितनी बार भी आप down करोगे उतनी बार आपको 200 EP देगा जैसा है कि यहाँ पर आप से लोग देखो लेकिन आप पहले से जादा है तो इस परकार में जितनी बार भी enemy को down करते जाओंगा वह इसे वह इसे हमारा EP बढ़ते जाएगा बस एक last enemy बचा हुआ है तो मैं उसे भी finish कर देता हूं उसके बाद हमारा EP देखना जैसे ही मैं इसको finish कर दिया देखो आप हमारा EP कितना इंका लेगा और यह पुतला जहां भी जाएगा वहां तक आप टी डिपोर्ट हो सकते हो बिना किसी परहसानी के आप जैसा कि यहां पर आप सुलुक देखो यहां पर आप सुलुक दे सकते हो कि मेरे सामने एक enemy और यहां पर मैंने सेंटीनो के एटेर के ability यूज कर लिया औ और enemy को पता भी नहीं चला कि मैं आगे से पीछे के से चलेया तो इस परकास से आप सेंटीनो के एटेर के ability यूज कर सकते हो और सेंटीनो के एटेर के यूज करोगे तो आप मेट किट को बहुत ही जल्दी लगा पाओगे क्योंकि सभी के नॉर्मल 4 सेकिन में मेट किर लगा की नेटा हो पाओगे आप जैसा कि यहां प्वार देखो जोभा में में ट्यमेज देता है तो मैं यहां पर एक गुलूबाब लगा लगा लेता हृँ जैसे मैं अके किर पर किलिक कर यूज़ करोगे तो आपको किसी भी परकार का डामेज परेगा तो तुरांत ही आपका है तीन सकेंड में तीस एच्पी रिकाबर कर देगा जैसा कि आप आप से लोग देखो यहां पर देखो मेरा है अभी पूरा फूल है और जब हमें एनमी में यह डबलो यह देता है तो मे सब्सक्राइब डाउन टाइम हो जाएगा इसके यहां पर्शी पर करक्टर की सब्सक्राइस झाड़ेह और और कई सारे इस बात पर कंफ्यूज रहता है कि surrender rate में क्या है अंतर अगर आपको जानना है कि मोवमेंट एस्पीट और एस्प्रिंटिंग एस्पीट में क्या है अंतर तो आप इस वीडियो को देख सकते हो इस वीडियो में मैंने movement speed और sprinting speed को बहुत ही अच्छे से example के साथ बताया हुआ है अगर आपको देखना है तो समझना है तो आप इस वीडियो को जरूर से देख लेना लिंक डिपेसल में दिया हुआ है तो आप जरूर एक वास देख लेना और इसके बाद है एंड्रू काइटर इस काइटर के एविलिटी यूज करोगे तो यह आपके आर्मर यानि कि बेस्ट और हेलमेट के डूर एविलिटी को 25% एक्स्टा बढ़ा देता है और साथ ही कोई एन्मी आपको डैमेज देगा तो आपको 15% कम डैमेज परेगा आप जैसा है कि यहाँ आप आप सुलुक देखो और बेस्ट का डूरेलिटी पहले की तरह 260 है और जब मैं यहाँ पर गैनेट कुक करता हूँ तो पहले हमें गैनेट का डैमेज बढ़ाता है 189 का लेकिन इस बार हमें पढ़ा है 182 का ही और डूरेलिटी देखो पहले एक खतर का बचाता है लेकिन इस बार 124 से बचा हुआ यानि कि एंडू करेटर आपको डैमेज से भी बढ़ाता है और आपका बेस्ट का डूरेलिटी भी बढ़ा देता है जिसे कि आपका बेस्ट जल्दी तूटता नहीं है तो इस परकार से काम करता है एंडू करेटर के अबलिटी और इसके बाद है सूजी करेटर इस करेटर क यूज करोंगे तो यह करोंगे करोंगे तो हैं यहाँ पर मैंने सूजी करेटर के लिए यूज किया हुआ है इसलिए हमें 200 इक्स्ट्रा कॉइन मिला है यानि कि पहले से 100 का मिला है सूजी केया क्विटी की यूच करने की बजह funding कि सूजी के क्विध के मोको के साथ यूच करूंगा तो दो सुच कोइन और मिले घुए इस तैसे इस वार मैं थम्նकीन को 400 एफफ कोईन मिलेगा और एक और चीज़ कि आप जब ब्र रेंक में खेलते हो तो इस परकार का एफफ कोईन मसीन देखने को मिलता है इसे आप लुटते हो तो नॉर्मल 200 एफफ कोईन मिलता है लेकिन सुजी की एबिलिटी होने की बज़े समय यहाँ पर 300 एफफ कोईन मिला आप जैसा कि आप आप से लोग देखो यहाँ पर मैंने लूना करेटर के अबिटी लगाया हुआ है और यहाँ आप आप जो देख रहे हो रेट फायर इसका मतलब है कि जब आप किसी एन्मी पर फारिंग करोगे तो आपका फारिंग एस्पिट 8% तक बढ़ जाएगा और आपका फायरिंग एस्पिट जो है 8% तक बढ़ जाता है तो उसके बात गिरीन कलर का हो जाता है इसका मतलब है कि इस बार आपका मुविमेंट एस्पिट 15 तक बढ़ चुका है और इस परकार से लोगना करेटर आपके फायरिंग एस्पिट को हमेशा समय समय पर बढ़ आत तब ही काम करेगा जब आपके पास EP रहेगा जैसा कि यहाँ आप आप सो लोग देखो मेरे पास J-Bis का एठर है लेकिन मेरे पास एक भी EP नहीं है और मैं यहाँ पर जब गरिनेट कुक करता हूं ता हमें गरिनेट का डाइमेज जो परता है 189 का डाइमेज परता है क्योंकि म यहाँ पर हमें परहे 167 का डाइमेज यानि कि पहले से 12% काम डाइमेज परहे तो इस परकार से काम करता है जब आपके पास EP रहता है तब इसकी काम करता है इसके बाद है और या एक्टिव असकिल कर रहा है और स्काइटर का एबिलिटी है कि आगर कोई एनमी गुलूबाल के पीछे छुपा हुआ है तो इसकी अविलिटी पर कीलिक करके गुलूबाल पर डाइमेज दोगे तो उस एनमी का लोकेशन दिख जाएगा जो उसके बाद आप गुलूबाल का आरपार एनमी को डाइमेज दे सकते हो जैसा कि यहाँ पर देखो जब मैं एनमी को आर्विंभालिटी में दे सकते हों है तो इस परकार आनमी को बहूत ही असानी से फिनिस कर दिया तो इस परकार से काम करता है जायwendने करकेशचर के ब gir extend कर सकता हो ओर not कि निधा किने छिपक्राइप की ऐस अंत्व मिन में में बता दूँगा मैं जिए थिल करको तो कि भीडियो को परेफरे अंट आए याइत जरूर आया होगा तो वीडियो क्रैख कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेρχ कर देना इस वीडियो को